तो लास्ट लास्ट में हमने जो टॉपिक किया था वो था रैश्नल नंबर रैश्नल नंबर्स में हमने क्या लिखा था कोई भी नंबर जो पी अपॉन क्यू की फॉर्म में होते है उनको हम क्या कहते है रैश्नल नंबर यानि कि जहां पर अनुमिरेटर और डिनोमिनेटर ये देखने को मिलेंगे उनको हम रैश्नल नंबर कहेंगे और क्यू वहाँ पर कभी भी किसके एकवल नहीं होना चाहिए जीरो के एकवल ठिक है तो ये हमने लास्ट लास्ट में डिसक टर्मिनेटिंग होंगे, टर्मिनेटिंग, डैसिमल देखें लिएको मिलेगा, आपका जो आंसर आएगा डिविजन प्रोसेस का, वो कैसा होगा, या तो टर्मिनेटिंग डैसिमल होगा, एक्जामपल के लिए जैसे आपने टू से डिवाइड कराया, किसको, सैवन को, हाना, तो आप 2, 3, 6, माइनस किया, 1 आया, हाना, पॉइंट लगाया, 0, 2, 5, 10, तो ये आपने प्रोसेस देखा, कि यहाँ पर डिविजन का प्रोसेस यहाँ पर आकर क्या हो गया, एंड हो गया, और जो भी आपका डैसिमल एक्सपेंशन है, उसका आंसर कितना आया, 3.5, एक्जा कहेंगे कि यह कैसा डैसिमल एक्सपेंशन है, टर्मिनेटिंग, ओके, और जो दूसरे टाइप के आपने देखे थे, उसको आपने क्या नाम दिया था, जो टर्मिनेटिंग नहीं होगा, वो कैसा होगा, नॉन टर्मिनेटिंग, रिपीटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग, रि तो 3, 2, 6, minus किया, कितना आया, 1, अब आपने यहाँ point लगाया और यहाँ पर 0 लिख लिया, अब आप divide कराओ, 3, 3, 9, minus करने पर फिर 1 आएगा, फिर 0 लगाओगे, फिर 3, 3, 9, minus करोगे, फिर 1 आएगा, तो यह and so on process चलती जाएगी, 3, 3, 3, 3 and so on, तो इस तरह के जो terminating, इस तर नाम रखा था, non-terminating repeating decimal, ओके, तो यह सब कुछ हम last class में कर चुके हैं, आज की class में जो हमारा topic है, वो है irrational number, ठीक है, कौन से topic है, irrational numbers, तो irrational number मैंने आपको class 9 में कुछ उनकी property बताए थी, आपको याद होंगे, irrational numbers, irrational number की आपको चार property बता होनी चाहिए, कौन कौन, irrational number क्या क्या होते है, ऐसा number जो, ये जो मैं board पर चार property लिखने जा रहा हूँ, इन चारो property को follow करते हूँ, वो क्या कहलाएंगे, irrational number, सबसे पहली property क्या थी, every non-terminating, कैसा होना चाहिए, terminating नहीं होना चाहिए, non-terminating होना चाहिए, every non-terminating and, non-repeating, और repeat भी ना हो रहा हाँ, ना, non-terminating and every non-repeating decimal, expression is irrational, ठीक है, ये सबसे पहली condition है, ना तो terminate हो रहा हो और ना ही repeat हो रहा हो, तो ऐसा आपने class 9 में देखे थे, कुछ term याद करो, जैसे 1 point आपने लिखा 01, हाना, अभी ये कैसा number लिखा गया है board पर, तो answer ये terminate है, हाना, terminate हो चुगा है, लेकिन अगर हमें rational number इसको बनाना है, तो ये terminate नहीं होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, non-terminating, यानि कि चलता ही जाना चाहिए, तो चलता ही जाना चाहिए, तो मैंन यहाँ पर dot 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 लगाया, है न, इसका मतलब ये कैसा है, non-terminating, एक बात, दूसरा, कि यहाँ पर कोई भी number जो है repeat नहीं हो रहा है, यहाँ पर जो digit है, हमारी वो repeat नहीं हो रही है, देखो यहाँ पर 01 आया, फिर यहाँ पर 20 आया, फिर 30 आया, फिर 1 आया, फिर 40 आया, फिर 40 आ बढ़ा है, हर बार कुछ न, कुछ चेंज आता जा रहा है, हर बार एक जीरो बढ़ता चला जा रहा है, तो इस तरह के जो number होंगे, वो क्या क्या लाएंगे, irrational number, चीक है न, इसी तरह से आप और भी कर सकते हो, जैसे 2 point आपने बनाया ऐसे, 1, 2 है न, ऐसे लिखा, फिर इसक कहीं, repeat होते हों, वो क्या कहलाते है, irrational number, चीक है, तो यह हमने class 9th में पढ़ा हुआ है, पहले से, और दूसरी property आपको याद होगी, not a perfect square, है न, not a perfect square, ऐसे number जो perfect square होते हैं, वो क्या कहलाते है, irrational number, जो perfect square नहीं होते हैं, है न, तो example के लिए जैसको मैं बात करूँ, जैसे root 2, है न, root 2 perfect square नहीं है, तो यह कैसा number है, irrational, root 3 की अगर हम बात करें, तो यह भी perfect square नहीं है, तो यह कैसा है, irrational number, root 4 की अगर हम बात करें, देखो, root 4 का आप answer जानते हो, कितना आता है, 2, तो root 4 का answer क्योंकि 2 आया है, तो यह कैसा number हुआ, perfect square, अब क्योंकि यह perfect square है, इसलिए यह irrational number नहीं है, ये कैसा नमबर है? Rational number, चीकरना? तो ये number perfect square नहीं है, इसलिए irrational है, ये perfect square नहीं है, इसलिए irrational है, लेकिन ये perfect square है, इसलिए irrational नहीं है, तो इसके बाद हम root 3 के बाद लिखें, तो कौन सा number मिलेगा हमें? Root 5, इसी तरह से root 6, यह सब प्यारे बच्चों कैसे नंबर है irrational नंबर क्योंकि यह perfect square नहीं है इसके बाद next third property याद करो कौनसी थी not a perfect cube not a perfect cube perfect cube कौन से होते हैं जैसे example के लिए अगर मैं बात करूँ तो root 1 perfect cube होगा cube root of 1 कितना होगा 1 तो वो perfect cube होगा root 8 की अगर बात करें cube root of 8 इसकी अगर बात करें तो इसका आंसर कितना आएगा 2 तो इसका मतलब यह है और जैसे कि root 27 की हम बात करें cube root of 27 तो इसका आंसर कितना आता है 3 इस तरह से तो यह जो number है यह कैसे है perfect cube root कहलाएगे तो ऐसे number जो perfect cube root ना हो वो सब क्या कहलाते हैं, irrational number, जैसे example के लिए, अगर मैं बात करूँ, यहीं से start करता हूँ, यह जितने भी example लिखे हुए हैं, यह perfect cube नहीं है, देख तो, है न, आप जैसे root 10, root 11, है न, और root, अगर मैं बात करूँ, 12, root 13, यह सब कैसे number हैं, तो यह ऐसे number लिखे हुए है, root के अ है न, तो यह इसका मतलब, यह क्या है, not a perfect cube, इसलिए हम कहेंगे कि यह सब क्या है, irrational number, ठीक है, और last चो property आपने पड़ी थी, यह pi कैसा number होता है, pi is an irrational number, ठीक है न, तो यह 4 property आपको याद होनी चाहिए, तो आप distinguish कर पाओगे between rational number and irrational number, यह, ठीक है, तो rational number की property आपको याद होगी, अगर कोई आपसे पूछता है, rational number क्या होते हैं, तो आप क्या answer दोगे, rational number वो number होते हैं, जो pi upon q की form में होते हैं, और वहाँ पर q 0 के equal नहीं होता है, ठीक है, number 1, और यह q होते हैं, q नहीं होता है, यह सब कुछ हम class 9 में discuss कर चुके हैं, तो ब उन में से एक होते हैं, terminating, जहाँ पर division की process end हो जाती है, और remainder 0 आ जाता है, दूसरे होते हैं non-terminating, जहाँ पर remainder की process 0 नहीं आती है, remainder हमारा answer 0 नहीं आता है, वो कभी भी terminate नहीं होता, वो चलता ही जाता है, and so on तक चलता ही जाएगा, जैसे यहाँ पर 3 से 7 को divide कराने पर यह process कभी end नहीं होगी, end from तक चलती ही रहेगी, तो इस तरह के decimal expression क्या कहलाते हैं प्यारे बच्छों, non-terminating repeating decimal, तो अच्छा, यह हो गए rational number, यह हो गए irrational number, irrational number कौन से होते हैं, तो आप क्या answer दोगे, कि ना तो वो terminating हो, यानि कि non-terminating होना चाहिए, ना ही वो repeat हो रहा हो, यानि क non-repeating होना चाहिए, non-terminating and non-repeating वाले जो number होते हैं, वो सब क्या कहलाते हैं, irrational number, इनके एक्जामपर नहीं है, दूसरी property, ऐसे number जो perfect square ना हो, ऐसे number जो perfect cube ना हो, वो सब कैसे होते हैं, irrational number, and last property, पाई कैसा number होता है, irrational number, तो यह irrational number की पहचान हो गई, और वो rational की पहचान हो ग जितने भी rational number है, उनको अगर कहीं लिख लिया जाए? Rational number को. जितने भी rational number है इन दुनिया में, उन सब को लिख लो, और जितने भी irrational number है. ये सब अगर एक जगा रख दिये जाएं, तो ये मिलकर क्या बनाते होंगे? तो answer है, ये दोनों मिलकर बना देते हैं, अगर ये दोनों सब एक साथ रख दिये जाएं, तो ये मिलकर क्या बना देते हैं? Real numbers. क्या बना देते हैं, प्याराचो? Real numbers बना देते हैं. चीक है न? तो अगर आपसे कोई पूछता है कि real numbers क्या होते हैं, तो collection of all rational number and collection of all rational number is called real number. जितने भी rational number हैं और जितने भी rational number हैं, वो सब collectively क्या कहलाते हैं? Real numbers. ठीक है? जितने भी rational number हैं, वो सब real हैं. जितने भी rational number हैं, वो सब real हैं. बट हमने class 9th में क्या पढ़ाता? कि जितने भी real number है वो सब only rational नहीं होते हैं वो सब क्या भी हो सकते हैं irrational number भी हो सकते हैं जितने भी real number है वो सब only irrational नहीं होते हैं वो also क्या हो सकते हैं rational number हो सकते हैं तो यह सारी property हम 9th level पर फढ़ चुके हैं आप class 10th में RS Agrawal की book में exercise 1D में कुछ question दिये हुए तो इतनी information के basis पर आप उनको कर सकते हो ठीक है ना तो अब हम स्टार्ट करते है exercise 1D और उसका देखते है question number 1 अब आप इन सब questions का answer दे सकते हो जैसे exercise 1D में पहला question जो पूछा हुआ है वो है rational numbers, irrational number और real number इन तीनों को define करना है इनको कैसे पता करते हैं यह सब कुछ हम discuss कर चुके हैं तो rational number की जो definition आपने अभी तक बनी है वो क्या बन कर तयार हुई है the numbers of the form P upon Q where P and Q are integers and Q not equals to 0 are called rational number ऐसे number जो P upon Q की form में हो ऐसे number जिनके पास एक numerator हो और एक denominator हो ऐसे number क्या क्या चैलाते है rational number तो यह इसकी definition है जो आप class 9th level पर पहला ही पढ़ चुके हो इसके बाद rational number की हम बात करें तो हमने अभी अभी क्या देखा irrational number वो number होते हैं जो ना तो terminating decimal होते हैं और ना ही repeating decimal होते हैं यानि कि वो कैसे होने चाहिए non-terminating and non-repeating तो यही अपने इसकी definition बनाई है the numbers that are expressible as कैसे होने चाहिए non-terminating होने चाहिए और कैसे होने चाहिए non-repeating decimal होने चाहिए ना तो terminate हो रहे हों और ना repeat हो रहे हों जैसे example आपने क्या लिया था 1.01 001 001 00001 अब यह देख रहे हो आपके यह ना तो terminate होगा और ना ही कई पर repeat हो रहा है हर बार 0 जो 0 मैं लिख रहा हूँ वो क्या करता जा रहा हूँ increase करता जा रहा हूँ तो ना तो terminate हो रहा है और ना repeat हो रहा है तो ऐसे number जो होंगे वो क्या कहलाएंगे irrational number फिर से कौन से number irrational होते हैं जो non-terminate हो ना तो terminate होते हो और ना ही repeat होते हो चीक है तो यह इसकी definition हो गई तो आप यहाँ से note कर लोगे और फिर इसके बाद जो third पूछा हुआ है वो है real numbers किसे कहते हैं तो real numbers आपने class 9th level पर जो पढ़ा है वो आपको पता हुआ क्या होते हैं real numbers real number एक collection होता है किसका collection जिसमें सारे rational number include होंगे और जितने भी rational number हैं वो सब include होंगे ठीक है तो क्या definition बनाओगे real number की आप real number की definition होनी चाहिए a collection of all rational number and all irrational number is known as real number तो यही इसकी definition हमने यहाँ पर note कर ली क्या definition बनती है all real number क्या होता है real number includes all rational numbers and all irrational number ठीक है न board पर मैं कोई भी rational number लिखूँ या कोई भी irrational number लिखूँ example के लिए जैसे मैंने 1 by 2 लिखा तो यह मैंने कैसा number लिखा है rational number कैसा number लिखा है rational क्यों? क्योंकि यह कैसा decimal expansion होता होगा terminating है न तो यह कैसा number हुआ rational number तो यह rational number है तो यह also क्या कहलाएगा real number अब जैसे example के लिए मैंने board पर लिखा root 2 तो root 2 कैसा number है irrational number है क्यों? क्योंकि यह perfect square root नहीं है चीक है न इसलिए ये कैसा number हुआ, irrational, तो ये अगर irrational है, तो also ये क्या कहलाएगा, real number, तो board पर आप कोई भी real number, rational लिखो, या irrational number लिखो, दोनों ही case में वो क्या कहलाएगे, real number, चीक है न, तो ये definition हो गई किसकी real number की, अब इसके बाद, अब क्योंकि आप rational number, irrational number दोनों देख चुके हो, तो आपको एक question दिया गया है, classify the following number as rational और irrational, चीक है न, तो देखो कैसे करोगे, सबसे पहली चीज, rational number के लिए क्या condition है, तो answer है कि rational number वो number होंगे, जो या तो terminating decimal देगा, या non-terminating repeating decimal देगा, या तो terminate हो जाएगा, ऐसा decimal expansion, या repeat हो रहा होगा, ऐसा decimal expansion, वो दोनों ही case में क्य कहलाएंगे, rational number, चीक है न, अब जैसे example के लिए 22 by 7 है, अगर हम इसका answer लिखें, तो आप जानते हो कि ये 3.14 something ऐसे चलेगा, और ना तो ये terminate हो रहा होगा, और ना ही ये repeat हो रहा होगा, तो इसलिए इसको 22 by 7, और आपको पता है पहले से, कि ये pi की value के equal होता है, और pi category में रखेंगे, irrational number की category में, चीक है, ये बात आगी समझने है, ये 22 by 7 किसके equal होता है, pi के equal, और pi कैसा number होता है, irrational, चीक है, अब जैसे ये number लिखा हुआ है आपके सामने 3.1416, अब आप देख रहे हो ये terminating decimal है, तो terminating decimal अगर होगा, तो वो कैसा number होना चाहिए, rational number, rational number, चीक ह terminating decimal होगा, तो कैसा होगा, rational number होगा, अगर repeating decimal होगा, तब भी कैसा होगा, rational number, चीक है न, जैसे अगर हम third वाले की बात करें, तो pi कैसा number होता है, irrational, ये तो आपको पता ही है, पहले से, irrational number, ये आपने property हो पढ़ा है, चीक है न, अच्छा, ये इसकी बात करें, तो 3.142857, अब ये वाली जो digit हैं, ये क्या हो रही है, इसके उपर बार लगा है, इस बात का मतलब ये क्या हो रही है, repeat हो रही है, अगर repeat हो रहा है, तो वो कैसा number होगा, rational या irrational, तो answer, irrational की condition तो ये, ना तो वो terminate होना चाहिए, ना repeat होना चाहिए, अब क्योंकि ये repeat हो रहा है, इसके लिए यह irrational तो हो नहीं सकता, अगर यह irrational नहीं है, तो इसका मतलब कैसा number है, rational, यह, छीक है, फिर से 5.63, 6363, तो यह 63 इसमें क्या हो रहा है, repeat हो रहा है, अगर यह repeat हो रहा है, तो इसका मतलब यह irrational नहीं हो सकता, क्योंकि irrational के लिए non repeating digits है, ठीक है न, तो क्योंकि यह repeating digits है, इसलिए ह बना, ठीक है, इसी तरह से इसके और भी पार्ट है, उनको देखिए, next है, हमारे पास 2.04004 0004, अब आप देख रहे हो, dot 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 लगा हुगा है, अगर कहीं पर dot dot लगा हुगा हुगा हुग, तो एक बात तो पक्की हो गई non-terminating है, terminate नहीं हो रहा है, वो चलता ही जा रहा है, ठीक है, अब फिर आप पोस्अपन ये देखना है, कि non-terminating तो है, कहीं वो repeating तो नहीं है, तो आप देख रहे हो कि repeat नहीं हो रहा है, एक पार पहले एक 0 आता है, फिर 2 आते हैं, फिर 3 आ腺 फिर 4 आएंगे, यह कहलाते हैं, तो यह irrational है, इसकी बात करो आप, तो यहाँ पर देखो, 5, 3, फिर 2 बार 3 आया, फिर 3 बार आया, तो यहाँ पर repeat नहीं हो रहा है, तो यानि कि non repeating हो गया, और dot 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 लगा हुआ है, यानि कि terminate भी नहीं हो रहा है, तो यह भी कैसा है, non terminating और non repeating, ठीक है, अगर non terminating non repeating है, तो यह कैसा number हुआ, irrational, ठीक है, फिर इसके बाद, फिर से, यहाँ पर देखो, 1, 2, 1, यहाँ एक बार 2 आया, यहाँ दो बार आया, यहाँ तीन बार आया, तो यानि कि यहाँ पर repeat नहीं हो रही है, चीज़ें है, तो repeat नहीं हो रही है, और also dot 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 लगा हुआ है, यानि क यह perfect square नहीं होता है, और जो perfect square root नहीं होते हैं, वो सारे number क्या कहलाते हैं, irrational number, ठीक है, इनको किस category में रखोगे आप, irrational की category में, अच्छा, अब देखो 3 क्या perfect cube root है, तो answer 3 perfect cube root नहीं होता है, तो इसके लिए हम इसको किस category में रखेंगे, irrational की category में, इस तरह से, ठीक, यह समझ आया, अच्छा, तो यह तो हो गया, rational और irrational में, category में, divide करना है, ठीक है, तो बिलकुल आसान है, कि अगर कभी भी, ना तो repeat हो रहा हो, ना terminate हो रहा हो, तो irrational, otherwise सब कुछ क्या होगा, rational number, ठीक है, इसके बाद, exercise 1D का, question number 3 निकाल लीजिए, और question number 3 में, पूछा है, find a rational number between root 2 and root 3, root 2 and root 3 के बीच में, एक तो root 2 नमबर है, और एक root 3 नमबर है, इनके बीच में, rational number find करने हैं, ठीक है ना, अब देखो, root 2 की जो value होती है, वो आप याद रखो, 1.141 dot dot dot, ऐसे चलती जा रही होगी, ना तो repeat हो रही होगी, ना terminate हो रही होगी, इसी तरह से root 3 की अगर value के हम बात करें, तो वो भी आपने कहीं ना कहीं लिखा हुआ देखा हुआ, 1.732 dot dot dot, तो यह जो value है, ना repeat हो रही होगी, ना terminate हो रही होगी, तो इसका मतलब यह क्या है, irrational number, तो irrational number की, इन दौनों और irrational number की यह यह value होती है, ठीक है, अब हमें चाहिए इन दौनों के बीच में एक rational number, तो जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है 1.1, यहाँ लिखा हुआ 1.7, अब 1.1 और 1.7 के बीच में बहुत सारी number आप ले सकते हो, जैसे 1.2 ले सकते हो, 1.3 ले सकते हो, 1.4 ले सकते हो, 1.5 ले सकते हो, 1.6 ले सकते हो, क्योंकि जो digit यह start होई थी, यह कहां से 1.1 से 1.7 के बीच में हमें number चाहिए, तो number कैसा होना चाहिए, जो 1.1 से बड़ा हो, यह सारे number क्या है, 1.1 से बड़े हैं, बट 1.7 से कैसा हो, छोटा, तो यह सारे number 1.7 से कैसे है, small है, चिक है ना, तो आप इन में से कोई भी number ले कर example दे सकते हो, जैसे example के लिए हमने ले ल 1.5 हो सकता है, 1.5 जैसे example के लिए 3 by 2, इनके बीच में एक rational number क्या आता है, 1.5 आता है, तो यह क्या हो गया, 3 by 2, 1.4 ले सकते हो आप, 1.4, तो 1.4 को आप क्या लिख साओगे, इसको लिख लो आप 7 by 5, तो यह सब क्या लिख रहा हूँ मैं, rational number, उसने एक rational number पूछा है, आप चाहो तो कितने भी rational number इनके बीच में लिख सकते हो, चीकर ना, इस तरह से, जैसे 1.3 है ना, इसको अभी आप 13 by 10 लिख सकते हो, तो यह सब कौन सी form है, P upon Q की form, तो कभी भी दो irrational number के बीच में rational number find करना हो, तो कैसे करते हैं, तो answer है कि उसकी value लिख लेते हैं, और फिर हमें पता है कि यह 1.1 जो value है, यहां से start हुई है, और यह 1.7 से, तो इसका मतलब इनके बीच का number चाहिए, तो इनके बीच के number क्या हो सकते हैं, यह सब कुछ भी हो सकते हैं, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, 1.6, तो इन में से कोई भी number आप लेकर हो, आपर rational number लिख सकते हो, चीकर ना, तो य root 6 is irrational number, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले कुछ theorems को करेंगे, और irrational number को कैसे proof करते हैं, कि वो एक irrational number है, इसके लिए हम एक method पढ़ेंगे, और वो method कहलाएगा, method of contradiction, to prove irrational number, तो उसमें कुछ theorem है, NCRT की book में, जैसे root 2 irrational number क्यों हो है, prove that root 2 is irrational number, prove that root 3 is irrational, prove that root 5 is irrational, तो ये जो सारे examples हैं, ये सारी theorems जो हैं, ये सब हम पहले proof करेंगे, और उसके बाद फिर हम अपने fourth number पर आएगे, चीकर ना, next question पर आएगे,